तो पावर बीआई में हम बात करेंगे data, सबसे पहले data कैसे इंसर्ट करें, ठीक है। तो पावर बीआई के पास खुद का data नहीं होता है, पावर बीआई को data लेके आना होता है। तो गेट data हम देखेंगे बहुत सारे फीचर्स होते हैं, लेकिन मुझे Excel का data लेके आना है तो डायरेक्ट हम Excel पे क्लिक करेंगे। जब Excel पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन आएगा जहां पे आपने data को सिलेक्ट करके ओपन पे या एंटर प्रेस कर दीजिए। तो थोड़ा सा एक टाइम लेगा कनेक्टिंग का, और आपको इस फाइल के अंदर जितने भी नंबर ऑफ शीट्स है उस शीट्स का लिस्ट आपको दे देगा। और उस शीट्स के जैसे आप शीट को सिलेक्ट करोगे उस शीट्स के अंदर जितने भी data है उस data को आपको यहाँ दे देगा। अब यहाँ देखिए लोड एक्टिवेट नहीं है।
थोड़ा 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 सा जी संजीव भाई थोड़ा सा आराम से जाइएगा, दोबारा करिए जब आप।
दोबारा बताएं सर,
जी जी आराम से।
चलिए हम बात कर रहे हैं कि आप एक पावर बीआई में कोई data कैसे इंपोर्ट करो, क्योंकि आपको बनानी है रिपोर्ट तो चाहिए होगा data. पावर बीआई के पास खुद का data नहीं होता है, वो किसी अलग software का data लेके आता है और बहुत सारे software से data लेके आता है। तो फिलहाल मेरे पास Excel है तो मैं Excel से data लेके आना चाहता हूँ, तो मैं Excel पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इन data को सिलेक्ट किया और हम यहाँ ओपन पे कर देंगे क्लिक। जैसे आप ओपन पे करेंगे थोड़ा सा टाइम लगेगा, कनेक्टिंग करेगा और आपके पास उस data के अंदर जितने भी शीट्स हैं सारे शीट्स का लिस्ट दे देगा। अब मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ देखिए लोड एक्टिवेट हो गया। जैसे आप लोड पे क्लिक करेंगे ये data आपके पावर बीआई में आ जाएगा। थोड़ा सा ये टाइम लगाएगा और टाइम कितना लगाएगा डिपेंड करता है आपके system की परफॉर्मेंस पे। ओके,
जी।
अब यहाँ देखिए उसके अंदर जितने भी शीट्स data था वो यहाँ पे आ चुका है। अब पावर बीआई में मैंने data को लोड कर लिया, मुझे चेक करना है कि data क्या है हमारे पास। तो आपको यहाँ देखिए तीन व्यू होते हैं, पहला रिपोर्ट, दूसरा आपका आता है data और तीसरा आता है मॉडल। तो मैं यहाँ रिपोर्ट में जाता हूँ। रिपोर्ट में जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे कि जितने भी data है सारे के लिस्ट यहाँ पे आपके सामने आ गए। अब इसमें सबसे बड़ी आती है data का टाइप, data का टाइप चेंज बताना। तो कॉलम टूल्स पे आप आते हैं तो यहाँ से आप अपने data टाइप को देख सकते हैं कौन सा data टाइप है और उसको चेंज कर सकते हैं, क्योंकि data टाइप चेंज करेंगे तभी कैलकुलेशन होगा, अदरवाइज कैलकुलेशन नहीं होगा।
ठीक है सर। और यहाँ आप यहाँ भी देख सकते हैं, आप अगर हम जाते हैं रिपोर्ट्स में जाते हैं तो रिपोर्ट्स के अंदर भी आप फील्ड देख सकते हैं, दिख रहा है फील्ड्स। एक से ज्यादा डेटाबेस को कनेक्ट कर सकते हैं आप, एक से ज्यादा डेटाबेस को आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ आपके सामने देखिए नेम हो गया और यहाँ पे आप देख सकते हैं बाकी चीजें हो गई। तो इसमें कौन सा data कैलकुलेट होगा, कौन सा data कैलकुलेट नहीं होगा, आप यहीं पे पता लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ देख पा रहे हैं अप्रैल, अगस्त, यहाँ आप देख पा रहे हैं कॉम, इस सब चीजें पे कर सकते हैं क्योंकि इस पे आप देख सकते हैं सम ऑफ का साइन लगा हुआ है। किसका साइन लगा हुआ है? सम ऑफ का,
सम ऑफ।
ठीक है। और सिटी का आगे देखेंगे कि कुछ का साइन नहीं है, इसका मतलब टेक्स्ट है, एबीसीडी है।
जी।
और जिसमें कैलेंडर का टाइम हो, कैलेंडर होगा वो आपका डेट होता है। हालांकि इसमें डेट का है नहीं तो दिक्कत नहीं है। तो अब मुझे अगर रिपोर्ट बनानी है तो सबसे पहले चूज करना होगा यहाँ पे अपना विजुअलाइजेशन टाइप। तो मैंने अपना विजुअलाइजेशन टाइप सेलेक्ट कर लिया ए, और इसको हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कहीं भी ले जा सकते हैं और साथ में रिसाइज भी कर सकते हैं। हालांकि रिसाइज और एडजस्ट अभी मत कीजिए, पहले इसके अंदर data को डालिए। तो मुझे चाहिए कि किसका टोटल सेल कितना है, तो मैंने नेम को यहाँ रखा और यहाँ पे हमने टोटल सेल्स आ गया। तो अब मैं इसको अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकता हूँ और एक पेज पे हम कई सारे चार्ट्स और ग्राफ्स रख सकते हैं और साथ में टेबल, जिसे मुझे data चाहिए तो मैं वापस टेबल पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। टेबल पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ नेम को पुट किया और यहाँ पे मैंने अपनी टोटल को पुट किया। टोटल जैसे यहाँ पे डाला तो आप देख सकते हैं नेम वाइज यहाँ पे मेरा टोटल आ गया, ठीक है। लेकिन मान लीजिए मुझे दो तरीके चाहिए कि मैं नेम वाइज और जोन वाइज चाहिए, तो अगर मैं जोन को उठा के इसके अंदर डालता हूं तो ये आपका इस तरह से रिपोर्ट आएगा, जो कि रिपीट हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा, ठीक है सर,
अभी क्या डाला आपने? ज़ोन। जी।
जोन। तो अगर आपके पास दो तरीके हैं तो मैट्रिक्स फॉर्मेट लेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। तो मैं यहाँ मैट्रिक्स फॉर्मेट पे क्लिक किया और जोन को उठाया और हमने यहाँ पे डाल दिया, तो आप देख सकते हैं कि ये मैट्रिक्स फॉर्मेट में आ गया, जिससे क्या होगा कि zone wise, column wise and row wise total आ गया। अब इसमें टोटल आया है, क्या हम कैलकुलेशन चेंज कर सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल। जैसे पिवट टेबल में आप कैलकुलेशन चेंज करते थे, ऐसे यहाँ भी कैलकुलेशन चेंज कर सकते हैं। वैल्यूज दिख रहा होगा, वैल्यूज में जाते हैं, क्लिक करते हैं, यहाँ पे default calculation, sum, average, minimum, maximum, count, average, show values में आप परसेंटेज वगैरह दे सकते हैं।
तो ऐसे कलर इसके बारे में हम आगे और डिस्कस करेंगे, फिलहाल इतना ही समझ लीजिए। यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, जैसे हमने फॉर्मेटिंग में चेंज किया, ठीक है। तो इसको भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब दूसरा कि फॉर्मेटिंग, क्योंकि आप कुछ बनाते हैं और उसकी फॉर्मेटिंग ना करें तो अच्छा नहीं रहेगा ना सर, क्या?
जी।
तो इस केस में हम इसको भी, अपने data को भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, अपनी रिपोर्ट को भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इस पर हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये आपको दिख रहा होगा ब्रश का फॉर्मेट, ब्रश का आइकन है, इस पे क्लिक किया और यहाँ से हम अपनी फॉर्मेटिंग को अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। जैसे data कलर ब्लू के जगह पे मान लीजिए मैं यहाँ पे रेड कर दिया, रेड हो गया। ऐसे और भी फॉर्मेटिंग्स और भी जो चीज़ें यहाँ हम कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
तो ये फॉर्मेटिंग हर में होता है। मुझे मान लीजिए मुझे अपने data में करना है तो यहाँ पे देखिए अलग अलग फॉर्मेटिंग है। कॉलम हीडर की फॉर्मेटिंग अलग है, रो हीडर की फॉर्मेटिंग अलग है, वैल्यूज की फॉर्मेटिंग अलग है। तो हर अलग अलग चीज़ों के लिए यहाँ पे फॉर्मेटिंग आपको दिखती है और इसको अपने हिसाब से जहाँ मर्जी वहाँ आप कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जरूरत होती है data को इंपोर्ट करने की, ठीक है जी।